कसोटी जिंदगी की सबसे महगी स्टार होंगी हिना खान एकता कपूर ने जब से अपने सुपर हिट सीरियल कसोटी जिंदगी की को फिर से बनाने का एलान किया है तब से इसकी काफी चर्चा हो रही है इस सीरियल के फैंस रहे लोगों में भी काफी एक्साइटमेंट है कसोटी जिंदगी की पार्ट टू में एरिका फर्नांडीज और और पार्क सम्थान के लीड रोल करने की बात सबको पता है और अब इसका प्रोमो भी सब के सामने आ गया है लेकिन सीरियल में हिनाखान के कौमोली का किरदार निभाने की बात तो कनफर्म है मगर इसका ओफिशिल एनाउस्मेंट अभी होना बाकी है न एकता कपूर ने और ना ही हिनाखान ने इस पे अपनी चुक्पी तोड़ी है इसी बीच हिनाखान को लेकर एक और बड़ी खबर चर्चाओं में खूब है वो ये कि हिनाखान को इस सीरियल में काम करने के लिए बाकी सितारों से कहीं ज़्यादा पैसे मिल रहे है कहा जा रहा है कि हिनाखान को हर एपिसोड के लिए 2.25 लैक रुपे मिल रहे है जो सीरियल में किसी भी कलाकार को मिलने वाली रकम से कहीं ज़्यादा है इस तरह से वो सीरियल में हाइस पेड एक्टर बन जाएंगी हिना खान बिग बॉस के बाद बनी अपनी छवी का फायदा उठाने के मूड में है यहीं वज़य है कि कसोटी जिंदगी की टू में के लिए इतनी बड़ी रकम उन्होंने डिमांड की है यह रिस्ता क्या कहलाता है सीरियल की दुनिया में पॉपुलर होने वाले हिना खान ने सीरियल में 8 साल तक अक्षरा का किरदार निभाया है और खुब लोक प्रियता भी बटोरी है फिर सीरियल छोड़ने के बाद हिना खान खतरों के खिलाडी और बिग बॉस में नजर आई बिग बॉस ने हिना खान को फिर से एक बार चर्चा दिलाई बगर बिग बॉस में हिना खान एक अच्छी बहू की इमेज से एक निगेटिव और वैमपिश सक्ष्ट बन गई हिना खे इस इमेज में ओवर की खूब चर्चा हुई एक ताकपूर ने भी इसे नोटिस किया और हिना को कसोटी जिल्दगी की टू में पोमोलिका जैसे वैम के रोल के लिए कास्ट कर लिया ऐसे में हिना खान भी इस चर्चित कैरेक्टर को निभाने के लिए मुह मांगी रकम की डिमांड कर दी ऐसे में देखना ये दिल्चस्प होगा कि एकता कपूर हिनाख खान के इस सीरियल से जुड़ने के लिए अब कौन-कौन से डिमांड मनवाने में कामियाब होती है